हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 21 नवंबर से लेकर 27 नवंबर तक की आपकी टारो रीडिंग्स हैं, टारो प्रेडिक्शंस हैं। और इस वीडियो में Leo, Virgo, Libra, Scorpio यानी कि सिंह, कन्या, तुला, वृश्चिक राशियों के साप्ताहिक राशिफल हैं। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम हम इस रीडिंग को किस साइन के हिसाब से देखें, तो देखिए tarot reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। लियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands reverse and spiritual union. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में किसी चीज़ का इंतज़ार आपको रह रहा है या फिर ओवरऑल एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए स्पिरिचुअल यूनियन का कार्ड कहता है कि या तो आपके आसपास आपके लव्ड वंस, क्लोज वंस हैं, फिर भी एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। और कितनी बारी होता भी है लियोस कि सबके होते हुए भी हम कहीं उनका साथ नहीं महसूस कर पाते हैं। तो कुछ के लिए ऐसी सी एनर्जीज हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि किसी लव्ड वन का, किसी क्लोज वन का आप इंतज़ार कर रहे हैं और कहीं इसीलिए एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए ब्रॉडर लेवल के लिए ये कार्ड एक वेटिंग वाली एनर्जीज की बात करता है, तो किसी चीज़ का इंतज़ार आपके मन में रह रहा है और ये इंतज़ार थोड़ा सा डिफ़िकल्ट, थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। आप उतना सब्र, उतना पेशेंस इसी इंतज़ार के लिए नहीं कर पा रहे हैं। अगेन देखिए यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट रीजंस होंगे। कुछ के लिए मैंने कहा कि किसी इंसान का आप वेट कर रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है किसी के साथ पार्टनरशिप में आप काम करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड किसी चीज़ का वेट है। कुछ के लिए राइट टाइम का वेट कर रहे हैं, जो भी आप करना चाहते हैं उसके लिए। कुछ के लिए देखिए पीछे हो सकता है आपने एफर्ट किया तो उसी से रिलेटेड एक प्रॉफिट का आप वेट कर रहे हैं, पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। और देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने आपको कहा ब्रॉडर लेवल पे ये कार्ड एक वेटिंग वाली एनर्जीज की बात करता है, एक किसी तरीके के अकेलापन भी महसूस करने की बात करता है। एंड ओवरऑल के लिए लियोज आप कहीं लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाना चाह रहे हैं, फ्यूचर से रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी एक प्लानिंग करना चाह रहे हैं जो कि आप नहीं कर पा रहे हैं। करंट सिचुएशंस, करंट सर्कमस्टांसेस इतना ज़्यादा आपकी अटेंशन डिमांड कर रहे हैं, आपका फोकस डिमांड कर रहे हैं कि फिर से मैं कहूँगी कि आप फ्यूचर से रिलेटेड एक प्लानिंग जिस तरीके से चाह रहे हैं नहीं कर पा रहे हैं। एंड इन द प्रोसेस हो सकता है कि किसी लव्ड वन, किसी क्लोज वन का सपोर्ट है, या फिर देखिए ओवरऑल अगेन मैं कहूँगी या तो किसी के साथ आप काम करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, या फिर किसी का इंतज़ार कर रहे हैं, या फिर कोई आपके प्रोफेशनल फ्रंट में है, उन उनकी तरफ आप अट्रैक्ट हो रहे हैं, वो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड किसी चीज़ का इंतज़ार रह रहा है, या फिर इसी से ही रिलेटेड फ्यूचर की एक प्लानिंग आप करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द हर्मिट एंड डिसरप्शन। तो देखिए कहीं प्रोफेशनल फ्रंट में भी थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड एक अकेलापन महसूस करने की बात करता है और पर्सनल फ्रंट के लिए हर्मिट का कार्ड भी एक अकेलेपन की बात करता है। तो ओवरऑल ही इस वीक कहीं ऐसी सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कुछ लियोस के लिए हो सकता है कि ये स्पेस, ये एक you know खुद के साथ टाइम आप चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप सबके होते हुए भी एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं और कहीं देखिए एक मिसिंग सी फीलिंग आप अपने पर्सनल फ्रंट में भी महसूस करते हुए दिख रहे हैं, जैसे किसी चीज़ को खोज रहे हैं, जैसे किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं। एक जैसे बोलते हैं ना जॉय, हैप्पीनेस, सेटिस्फेक्शन, कहीं किसी भी रीज़न की वजह से पर्सनल फ्रंट में इस वीक आप नहीं महसूस कर रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए डिसरप्शन का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा टूटा हुआ, बिखरा हुआ भी आप महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि किसी चीज़ को आपने बहुत शिद्दत से बनाया था, बहुत ज़्यादा प्यार से बनाया था, कहीं वो टूट रही है या टूट गई है और कहीं वही you know चीज़ का टूटना आपको भी अंदर ही अंदर कहीं परेशान कर रहा है। तो देखिए लियोज़, ये वीकली रीडिंग है। वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको यही कह रही हूँ कि इन सब चीज़ों को सुन के आपने परेशान नहीं होना है, क्योंकि ये आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है। कैसे आप इन एनर्जी से अपने आप को बाहर निकालें, आपने उस पर फोकस करना है। देखिए अगर एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं तो कॉन्शियस एफर्ट के साथ जो भी आपके लव्ड वंस हैं या फिर जिनके साथ आप बहुत ज़्यादा कनेक्ट करते हैं, उनसे आप बात करें, उनसे आप इंटरैक्ट करें और थोड़ा सा सोशलाइज करें। और अगर आप एक अकेलापन चाह ही रहे हैं और अगर आप उसको एंजॉय कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं एंजॉय कर रहे हैं तो ज़रूर इस चीज़ का कारण जानने की कोशिश करें कि ऐसा क्यों हो रहा है और कैसे आप इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं। और देखिए डिसरप्शन का कार्ड कहीं एक टूटने बिखरने की बात करता है। तो देखिए ये ज़िंदगी का एक हिस्सा है। चीज़ें बनती हैं, टूटती हैं। अगर आप स्ट्रॉन्ग रहते हैं, अगर आप बहुत ज़्यादा करेजियसली हर चीज़ को डील करते हैं, तो एक्सटर्नल लेवल पे जो भी चीज़ टूट रही है उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता है। फ़र्क तब पड़ता है जब एक्सटर्नली कुछ होता है और उसको लेकर हम खुद को परेशान करते हैं या फिर हम टूटते हैं। तो ख़ास ख़ास ध्यान रखना है, बाहरी दुनिया में जो भी टूट रहा हो, अच्छा हो रहा हो, बुरा हो रहा हो, उससे कहीं you know आपने खुद को नहीं इफेक्ट करना है, या मैं कहूँगी कि उसका नेगेटिव इम्पैक्ट आपने खुद पे नहीं पड़ने देना है, क्योंकि फिर से अगर आप स्ट्रांग हैं ना तो आप सब कुछ at the end of the day ठीक कर लेंगे। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए गो द डिस्टेंस का कार्ड है। तो बहुत क्लियर मैसेज है कि डिस्टेंस यानी कि दूर के बारे में सोचें। करंटली अगर आपके प्रोफेशनल पर्सनल फ्रंट में कुछ भी फ्लक्चुएशंस हो रही हैं, चीज़ें अप एंड डाउन हो रही हैं, या फिर उस तरीके से नहीं चल रही हैं जिस तरीके से आप चाहते हैं और कहीं आपको बॉदर कर रही हैं, क्योंकि आपके कार्ड्स कह रहे हैं कि किसी लेवल पे आपको वो परेशान कर रही हैं, उनको अगेन आपने अपने ऊपर हावी नहीं होने देना है। आपने लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है। और जो कि देखिए आप प्रोफेशनल फ्रंट में चाह भी रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर से देखिए जो भी चीज़ें आपको करंटली डिस्ट्रैक्ट कर रही हैं, आपने उनसे अपने माइंड को हटा के, उनसे अपनी अटेंशन को हटा के लॉन्ग टर्म के गोल्स बनाने हैं, लॉन्ग टर्म के बारे में सोचना है। और जो भी चीज़ें अभी आपको बॉदर कर रही हैं, यकीन मानिए फ्यूचर में यही चीज़ें आपके लिए ब्यूटीफुल एनर्जीज लेकर आएंगी। तो बहुत क्लियरली गो द डिस्टेंस का कार्ड कहता है कि जो भी अभी परेशान कर रहा है उस पर ना फोकस करें, जो आप फ्यूचर के लिए चाहते हैं उस पर फोकस करें। थोड़ा सा दूर की सोचें, थोड़ा सा लॉन्ग टर्म की सोचें, लॉन्ग टर्म गोल्स बनाएं। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए मार्स प्लैनेट का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of red, all shades of maroon आपके लिए इस वीक लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ace of swords and triumph success. तो देखिए दोनों ही सोर्ड्स के कार्ड्स हैं, I don't know आप लोग कितना देख पा रहे हैं। और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक या तो आप बहुत ज़बरदस्त एक फाइटिंग स्पिरिट रख रहे हैं या फिर बहुत ज़बरदस्त एक फाइटिंग स्पिरिट रखने की ज़रूरत है। पीछे किसी भी चीज़ को लेकर बहुत एक कन्फ्यूजन आप महसूस कर रहे थे, तो एक ज़बरदस्त क्लैरिटी या तो आप ला रहे हैं या फिर एक ज़बरदस्त क्लैरिटी आ रही है और बहुत लॉजिकली आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि बस इमोशनल होकर डिसीजंस नहीं लेने हैं, इमोशनल होकर चॉइसेस नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा एक प्रोफेशनल एटीट्यूड मेंटेन कर रहे हैं और कहीं फिर से मैं कहूँगी आप माइंड से ज़्यादा चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। कुछ चैलेंजेस रह सकते हैं, कुछ इश्यूज़ भी रह सकते हैं, लेकिन हर चैलेंज को आप अपने you know रास्ते से हटाते हुए अपने गोल, अपने मकसद के ऊपर फोकस करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए आपको कहीं सक्सेस भी मिलता हुआ दिख रहा है। ट्रायम्फ सक्सेस का कार्ड कहीं बहुत ही क्लियरली चैलेंजेस होने की और चैलेंजेस को ओवरकम करके एक सक्सेस मिलने की बात करता है और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। हंड्रेड परसेंट आप अपने काम में अपने आप को इन्वॉल्व करते हुए दिख रहे हैं, एफर्ट इनिशिएटिव जो भी रिक्वायर्ड है वो लेते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the high priestess and moving on. और ये कार्ड्स कहते हैं कि कहीं पर्सनल फ्रंट में आप बहुत एक्टिवली चीज़ों में अपने आप को नहीं इन्वॉल्व कर रहे हैं, किसी लेवल पे किसी तरीके से आप विड्रॉ कर रहे हैं और कहीं बैक ऑफ द माइंड में आपके रह सकता है कि आप बहुत समझदारी से चीज़ों को डील करना चाहते हैं, आप you know बहुत विजडम से हर चीज़ को सॉल्व करना या फिर से मैं कहूँगी डील करना चाह रहे हैं और थोड़ा सा आप एक सब्र पेशेंस भी रखते हुए दिख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले, एक्शन इनिशिएटिव्स लेने से पहले किसी चीज़ से अपने आप को इन द प्रोसेस आप डिस्टेंस भी कर रहे हैं, दूर भी कर रहे हैं। ये सब के लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी रिलेशनशिप से, किसी इंसान से आप एक दूरी बनाना चाह रहे हैं या फिर बना रहे हैं। और देखिए सिर्फ और सिर्फ इस वीक की एनर्जीज़ हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी जगह को छोड़ के आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं, कुछ के लिए हो सकता है कि अपने थिंकिंग प्रोसेस को या फिर जो भी बिलीफ सिस्टम्स बहुत स्ट्रांग हैं उनको छोड़ के आगे बढ़ना चाह रहे हैं। तो देखिए बहुत ही क्लियरली मूविंग ऑन का कार्ड किसी चीज़ को छोड़ के आगे बढ़ने की बात करता है एंड कहीं हाई प्रीस्टेस का कार्ड बहुत सब्र, बहुत पेशेंस के साथ चीज़ों को डील करने की बात करता है। कहीं you know एक पैसिव एनर्जीज़ की बात करता है, बहुत एक्टिवली किसी भी चीज़ में नहीं इन्वॉल्व होने की भी बात करता है। और देखिए इन द प्रोसेस हो सकता है कि या तो आप अपने लव्ड वन से, अपने क्लोज वन से कोई चीज़ छुपा रहे हैं, एक सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि आपके लव्ड वंस कहीं you know खुल के आपसे बातों को नहीं शेयर कर रहे हैं, कोई चीज़ आपसे छुपा रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए बिल्डिंग ब्लॉक्स का कार्ड है।
और ये कार्ड कहता है कि इस वीक जो भी आप कर रहे हैं इस चीज़ का ख्याल रखें कि कैसे you know आप उसी चीज़ से रिलेटेड एक सॉलिड फाउंडेशन ले करें। फॉर एग्जांपल अगर रिलेशनशिप्स पे आप फोकस कर रहे हैं तो कैसे इस रिलेशनशिप को आप और स्ट्रॉन्ग करें, कैसे इसका बेस मैं कहूँगी इनफैक्ट और स्ट्रॉन्ग करें, इसकी फाउंडेशन और ज़्यादा सॉलिड हो, इस पे आप ज़्यादा फोकस करें। और इसी तरीके से देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में भी जो भी आप कर रहे हैं बैक ऑफ the mind में आप इसी इंटेंशन के साथ करें कि कैसे आप you know एक सॉलिड फाउंडेशन ले कर सकते हैं, कैसे इसी चीज़ को आप इतना स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं कि जो भी इश्यूज, जो भी मसले अगर कभी आए भी तो वो आपको या आपके प्रोफेशनल फ्रंट या पर्सनल फ्रंट को इफ़ेक्ट ना कर पाएँ। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ब्लू इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Virgo's आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं page of swords and obstacles and challenges. और ये कार्ड्स कहते हैं कि माइनर इरिटेशंस, माइनर फ्रस्ट्रेशन इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रह सकती है। और इसके लिए देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कार्ड्स कहते हैं कि किसी ईमेल, मैसेज, फ़ोन कॉल का अगर आप वेट कर रहे थे तो आपको मिल रहा है, लेकिन उसकी वजह से एक इरिटेशन, फ्रस्ट्रेशन रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि यही phone call, message, email, news delay हो रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट पे कोई इंसान बहुत इमेच्योर तरीके से बिहेव कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा डिफेंसिव हो रहे हैं, ब्लंट हो रहे हैं, उनका कम्युनिकेशन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है जो आपको हर्ट कर रहा है, परेशान कर रहा है। और कुछ के लिए हो सकता है कि ओवरऑल जो भी आप कर रहे हैं कहीं उसी से ही रिलेटेड किसी तरीके से किसी लेवल पे ऑब्स्टिकल्स यानी कि अड़चने या फिर रुकावटें आपको मिल रही हैं और यही कहीं आपको परेशान कर रही हैं। यहाँ पे देखिए कुछ लिब्रास का भी एक इमेच्योर एटीट्यूड रह सकता है, यानी कि आप बहुत मैच्योरिटी के साथ, बहुत समझदारी के साथ चीज़ों को नहीं डील कर रहे हैं। तो अगर ऐसा आप भी लिब्रास पाएँ, इस चीज़ को ज़रूर चेक करके करेक्ट करें। कोई बड़ा डिसीजन, कोई बड़ी चॉइस इस वीक स्पेसिफिकली अगर आपको आपके प्रोफेशनल फ्रंट से लेनी है तो किसी समझदार इंसान से जिनको आप ट्रस्ट करते हैं, जिनको आप you know बहुत अगेन मैं कहूँगी कि एक्सपीरियंशियल समझते हैं, उनसे ज़रूर आप बात करें, डिस्कस करें।
एंड यस, देखिए ये वीक बहुत एक स्मूथ गोइंग नहीं आपके प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड रहती हुई दिख रही है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं ten of swords reverse and partnerships and alliances. तो देखिए टेन ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड एंडिंग और बिगनिंग की बात करता है। तो कोई भी चीज़ जो आपको बॉदर कर रही थी, परेशान कर रही थी, किसी लेवल पे किसी तरीके से एंड हो रही है, एक नई बिगनिंग हो रही है और कहीं देखिए यही ट्रांजिशन बहुत कंफर्टेबल नहीं रह रहा है या फिर इस एंडिंग बिगनिंग को आप इंजॉय नहीं कर रहे हैं, किसी लेवल पे किसी तरीके से एक परेशानी, एक you know uncomfortable आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। ये एंडिंग बिगनिंग सबके लिए डिफर कर सकती है क्योंकि टेन ऑफ सोर्ड्स के नीचे पार्टनरशिप्स एंड अलायंसेस का कार्ड है। तो कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी से आपकी पार्टनरशिप, किसी से आपकी अलायंस थी, किसी के साथ आप जुड़े हुए थे, वो कोई इंसान हो सकता है, ग्रुप हो सकता है, कम्युनिटी हो सकती है, कोई भी चीज़ हो सकती है जिसके साथ you know ending हो रही है, बिगनिंग हो रही है और कहीं यही चीज़ आपको बॉदर कर रही है, या फिर मैं कहूँगी यही एक एंडिंग बिगनिंग हो रही है। कुछ के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है जिसके साथ एंडिंग बिगनिंग रह रही है एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि ये जो एक फ़ेज़ है एंडिंग बिगनिंग का, इसी फ़ेज़ में कोई you know इंसान है, कोई लव्ड वन है, कोई क्लोज वन है या फिर कोई ग्रुप है, कोई कम्युनिटी है, वो आपको बहुत सपोर्ट कर रहे हैं, उनकी तरफ से बहुत कोऑपरेटिव सपोर्टिव एनर्जीज रह रही हैं। देखिए जनरल रीडिंग होती है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। अगेन देखिए कुछ के लिए कोई रिश्ता किसी लेवल पे किसी तरीके से टूट रहा है, कुछ के लिए हो सकता है कि you know जो भी एक ट्रांजिशन वाला फेज़ है उसमें कोई रिश्ता, कोई इंसान आपको बहुत हेल्प कर रहा है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए क्योस एंड कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड है। और देखिए ये कार्ड बहुत ही क्लियरली एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज की बात करता है, कंफ्यूजन की बात करता है। एंड देखिए ऐसे मैं आपको यही कहूँगी कि बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर इमोशनल ना हो, क्योंकि इमोशंस, सेंटिमेंट्स हमारी थिंकिंग को ब्लर करते हैं और फिर हम क्लियरली चीज़ों को ना तो देख पाते हैं, ना समझ पाते हैं, ना सुन पाते हैं, रॉन्ग डिसीजंस लेते हैं, रॉन्ग चॉइसेस लेते हैं। तो इस वीक कहीं हार्ट और माइंड का बैलेंस रखें और ज़्यादा you know mind से आप चीज़ों को डील करें। एंड एक चीज़ देखिए यहाँ पे मैं और मेंशन करूँगी, पर्सनल फ्रंट में जो मैंने एंडिंग बिगनिंग कही वो देखिए सिर्फ और सिर्फ इस वीक के लिए है। इस वीक या तो ऐसा लग सकता है या इस वीक ऐसी सी एनर्जीज रह सकती हैं। मैं बिल्कुल भी ये नहीं कह रही हूँ कि परमानेंटली किसी के साथ आपका रिलेशनशिप टूट रहा है। एट टाइम्स देखिए फिजिकल मेंटल लेवल पे हम इतना किसी से कनेक्ट नहीं कर पाते हैं। एट टाइम्स फिजिकल लेवल पे हम साथ होते हैं लेकिन मेंटल इमोशनल डिस्कनेक्ट होता है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही हम जनरल तरीके से चीज़ों को देख रहे हैं क्योंकि बहुत सारे लोग देख रहे हैं और ये बहुत ही एक जनरल रीडिंग है। तो ब्रॉडर लेवल पे इस तरीके की एनर्जीज रहेंगी स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of beige, all shades of brown इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द टॉवर एंड ट्रायम्फ। तो देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं कॉन्ट्ररी सी एनर्जीज़ की बात करते हैं। मैं कहूँगी कॉन्ट्ररी एनर्जीज़ की तो बात नहीं करते हैं, लेकिन कहीं एक कार्ड डिस्ट्रक्शन की बात करता है, कहीं बहुत एक उथल पुथल एक डिस्टर्बिंग सी एनर्जीज़ रहने की बात करता है, और दूसरा कार्ड कहीं सक्सेस की बात करता है, विक्ट्री की बात करता है। और यही दोनों चीज़ें इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ में सक्सेस पाने के लिए, किसी चीज़ में एक you know कामयाबी पाने के लिए आप किसी चीज़ को तोड़ रहे हैं, या फिर कोई चीज़ टूट रही है जिसकी वजह से एक you know success आपको मिल रही है। या ये भी हो सकता है कि सक्सेस तो आपको मिल रही है लेकिन उसके लिए एक कॉस्ट, एक कीमत आपको देनी पड़ रही है, आपको कोई चीज़ तोड़नी पड़ रही है। यहाँ पे देखिए आपकी खुद की ईगो भी हो सकती है जो टूट रही है, या फिर जिसको आप साइड पे रख रहे हैं इस चीज़ में, या फिर जिस चीज़ में भी आप फोकस कर रहे हैं उसी से रिलेटेड एक सक्सेस, एक विक्ट्री पाने के लिए। तो देखिए ओवरऑल के लिए एक उथल पुथल, एक डिस्टर्बिंग सी एनर्जी ज़रूर इस वीक रह रही हैं। और यहाँ पे अगेन मैं कहूँगी सबके लिए different situations, different you know circumstances हो सकते हैं जिसको लेकर बहुत एक डिस्टर्बिंग, बहुत एक उथल पुथल रह रहा है, लेकिन कहीं यही चीज़ या फिर अदरवाइज़ कोई और चीज़ भी एक सक्सेस भी आपके लिए लेकर आ रहा है। यानी कि पीछे किसी भी चीज़ के लिए आप बहुत एफर्ट कर रहे थे, बहुत मेहनत कर रहे थे, उसमें आपको पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट मिल रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि जो भी ये उथल पुथल हो रही है आप इसको अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं, आप बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और इसी से रिलेटेड कहीं आपको एक कामयाबी भी मिलती हुई दिख रही है। तो ये वीक स्पेशली प्रोफेशनल फ्रंट के लिए थोड़ा सा मिक्स सा रह सकता है और थोड़ा सा you know बहुत एक अगेन मैं कहूँगी अनसेटलिंग सी एनर्जीज, लेकिन साथ ही साथ एक अच्छी चीज़ें भी रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं two of pentacles and fulfilment of wishes. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक स्पेसिफिकली पर्सनल फ्रंट में या तो कोई विश, कोई डिज़ायर आपकी मैनिफेस्ट हो रही है, रियलिटी में बदल रही है, या फिर इस वीक आपको ऐसे लग रहा है कि अब ये विश, अब ये डिज़ायर आपकी मैनिफेस्ट हो जाएगी, अब ये चीज़ आपको मिल जाएगी। और दोनों ही सिनेरियो में देखिए डीपर लेवल के लिए एक हैप्पीनेस, एक जॉय, एक सेटिस्फेक्शन आप महसूस कर रहे हैं, लेकिन देखिए इसके बावजूद सरफेस लेवल के लिए एक फ्लक्चुएटिंग सी एनर्जीज रह रही हैं। ये फ्लक्चुएशन सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप कोई चीज़ करना चाह रहे हैं, उसी से रिलेटेड टू माइंड्स में हैं। एक मन आपका कुछ और कहता है, एक दूसरा मन आपका कुछ और कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप एक से ज़्यादा चीज़ें कर रहे हैं और मैनेज करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है, या इन्हीं चीज़ों को बैलेंस करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो रहा है, लेकिन आप बहुत फन, मज़ा से उन चीज़ों को बैलेंस कर पा रहे हैं, उन चीज़ों को आप मैनेज कर पा रहे हैं। और देखिए कुछ के लिए हो सकता है कि कोई चीज़ में ना तो आप कम्प्लीटली you know involve हो रहे हैं और ना ही आप कम्प्लीटली डिस्कनेक्ट कर रहे हैं, यानी कि in and out, up and down वाली एनर्जीज सरफेस लेवल पे रहती हुई दिख रही हैं। सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर कर सकते हैं, लेकिन कहीं डीपर लेवल के लिए अगेन एक सेटिस्फेक्शन, जॉय, हैप्पीनेस रह रही है, क्योंकि कोई विश या तो आपकी पूरी हो रही है या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि अब ये विश आपकी पूरी हो जाएगी। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए लॉयल हार्ट का कार्ड है। बहुत क्लियर मैसेज है आप लोगों के लिए कि जो भी करें लॉयल्टी, ऑनेस्टी के साथ करें। एंड यहाँ पर एक चीज़ Scorpios में और ऐड करूँगी कि ये तो आपने बचपन से ही सीखा है कि भाई हमें बहुत लॉयल होके चीज़ों को डील करना चाहिए, लेकिन आपने ये नहीं सुना होगा कि जितना इम्पॉर्टेंट लोगों के साथ लॉयल होना होता है उतना ही इम्पॉर्टेंट खुद के साथ, यानी कि अपनी फीलिंग्स, अपनी इमोशंस, अपनी डिज़ायर्स के साथ भी लॉयल होना होता है। तो इस चीज़ का भी आप ख्याल ज़रूर रखें। आप क्या चाह रहे हैं, आप क्या you know again मैं कहूँगी कि आपकी विश है, डिज़ायर है, उसको लेकर भी एक एक्सेप्टेंस रखें, उसको लेकर भी एक लॉयल्टी आप ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से all shades of blue, all shades of green इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।